नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC PET 2022 और UPSSSC की mukhya sevika chief servant की दोनों ही भर्तियों के लिए प्रैक्टिस सेट यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं। जब तक mukhya sevika का ऑफिशियल सिलेबस आया नहीं है तब तक हम लोग यहाँ पर प्रैक्टिस सेट जो पीईटी का प्रैक्टिस सेट कराएंगे, इसी के साथ में आपके लिए भी प्रैक्टिस कराएंगे। और mukhya sevika के लिए ऑफिशियल सिलेबस आने के बाद फिर आपके लिए सेपरेट प्रैक्टिस सेट चलाएंगे। आप सभी से बस एक रिक्वेस्ट है कि जितने भी आप लोग देखते हैं सभी लोग वीडियो को आप प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर हम मेहनत करके अगर आपके लिए बिल्कुल यूनिक स्टडी मटेरियल लेके आते हैं कि आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट श्योर हो सके और साथ ही साथ पीईटी में एक अच्छा स्कोर आप कर सकें, तो बस आप सभी से हमारी केवल इतनी रिक्वेस्ट रहेगी हर प्रैक्टिस सेट में कि आप लोग वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले देख लेते हैं कि आज के इस सेशन में कितना हम लोग क्वेश्चन कवर करने वाले हैं, क्या टॉपिक कवर करने वाले हैं। तो ये पूरा पीडीएफ यहाँ पर है, टोटल यहाँ पर 18 प्रश्न हैं। साथ ही साथ यहाँ पर एक योजना के बारे में बताएंगे, भाग्य लक्ष्मी योजना। और ये विशेष रूप से mukhya sevika के जितने भी बहनें हैं, mukhya sevika की तैयारी करने वाले, आपके लिए विशेष रूप से है। लेकिन पीईटी के भी जितने भी अभ्यर्थी, जितने भी कैंडिडेट हैं, आपको भी इस योजना के बारे में थोड़ा सा आपको संक्षिप्त जानकारी जरूर होना चाहिए। क्या पता इसी योजना से क्वेश्चन पूछते कहीं से भी कुछ उसमें कुछ भी प्रश्न उठा के, तो थोड़ा सा आपको इसके बारे में जान लेना चाहिए। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पीडीएफ से। एक रिक्वेस्ट और है आप सभी से कि आप लोग वीडियो को पूरा कंप्लीट लास्ट तक सभी क्वेश्चन पूरा आप जरूर देखिएगा। अगर आपके लिए हम कई घंटे मेहनत कर सकते हैं तो आप भी कम से कम 10 मिनट का 15 मिनट का समय निकाल करके आप पूरा वीडियो प्लीज़ ज़रूर देखिएगा। अगर आपको थोड़ा भी लगे कि नहीं वीडियो स्लो चल रहा है तो आप थोड़ा सा आप, आप जा करके अपनी स्पीड आप वीडियो की बढ़ा लीजिएगा, उसको आप 1.25 पे कर लीजिएगा, तो फिर आप वो जल्दी वीडियो कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन देखना आप सभी को पूरा है। चलिए पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर सबसे फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है कि मौर्यकालीन भारत का विवरण करने वाली एक पुस्तक है इंडिका, इसके लेखक कौन हैं, ये आपको बताना है। तो इंडिका जो लेखक है इससे मौर्यकालीन समाज के बारे में विस्तृत जानकारी प्राप्त होती है और इंडिका के लेखक है मेगस्थनीज। When सांग को यात्रियों का राजकुमार के नाम से जाना जाता है। ये क्वेश्चन डायरेक्टली इसी प्रकार से पूछा गया है, यात्रियों का राजकुमार।
तो प्रश्न के अलावा जो भी आपको अतिरिक्त उसमें प्रश्न बताए जाएं उन्हें भी आपको ज़रूर ध्यान रखना है। और हमारी कोशिश ये भी होगी कि जितने ज़्यादा प्रश्न एक ही प्रश्न में करा दिए जाएं ताकि आपका फिर आगे वो प्रश्न अगर प्रैक्टिस सेट के प्रश्नों के रूप में मिलते हैं तो आपका फिर रिवीजन भी होता रहेगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए इसके बाद, साइमन कमीशन भारत कब आया था? साइमन कमीशन का गठन 1927 में किया गया था। 1919 में मार्ले मिंटो सुधार आया था और इसकी समीक्षा करने के लिए 10 वर्ष के बाद इसकी समीक्षा करने के लिए 1927 में साइमन कमीशन का गठन किया जाता है, जो कि भारत में आता है 1928 में सबसे पहले बम्बई में, और उसके बाद फिर भारत के विभिन्न भागों में साइमन कमीशन में सभी जो है श्वेत सदस्य होते हैं, कोई भी भारत सदस्य नहीं होता है। इसी वजह से साइमन कमीशन का विरोध भी होता है कि गो साइमन बैक, वापस जाओ साइमन। और आप सभी को पता है कि उसका विरोध किस प्रकार से किया गया था। और साइमन कमीशन का जब विरोध हुआ तो उसके बाद फिर 1929 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार आता है। 1919 में मार्ले मिंटो सुधार आता है और 1927 में इसी मार्ले मिंटो सुधार की समीक्षा करने के लिए 1927 में साइमन कमीशन का गठन किया जाता है, जिसके सभी सात सदस्य अंग्रेज होते हैं, यूरोपीय होते हैं, उसमें कोई भी भारतीय सदस्य नहीं होता है। इसी वजह से उसका विरोध होता है। और 1928 में भारत में आता है ये साइमन कमीशन, सभी जो साथ उसके मेंबर होते हैं भारत में आते हैं। साइमन कमीशन के बारे में जो भी उसकी अनुशंसा उसके बारे में बताने के लिए जब उसका विरोध होता है तो उसके बाद फिर 1929 में वापस से जो है मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार को लाया जाता है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड। चलिए इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पास किया गया था? 1929 में। एकदम ध्यान से एकदम आप बिल्कुल समझेंगे तो आपको एक बार में याद हो जाएगा। 1929 में लाहौर में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अधिवेशन होता है, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू जी करते हैं। और इसी लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया जाता है और 26 जनवरी 1930 को ये जो अधिवेशन हुआ था दिसंबर में हुआ था लास्ट में। इसके बाद फिर 26 जनवरी 1930 को पहला स्वतंत्रता दिवस मनाए जाने की घोषणा भी कर दी गई थी, 26 जनवरी 1930 को। फिर बाद में आप सभी जानते हैं 15 अगस्त को भारत को आज़ादी मिली, तो फिर 15 अगस्त को डिसाइड हुआ कि स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मनाएंगे। तो फिर ये हुआ कि 26 जनवरी को कुछ ऐतिहासिक दिन मनाया जाए, क्योंकि वह दिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण था। भारत जो स्वतंत्र मतलब ब्रिटिश औपनिवेशिक भारत में सबसे पहले जो है पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया था और उसके उपलक्ष्य में पहला स्वतंत्रता पहला स्वतंत्रता दिवस मनाया गया था। तो फिर उसके बाद बाद में डिसाइड हुआ कि जो भारतीय संविधान बन करके तैयार हुआ था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, लेकिन उसको पूर्ण रूपेण लागू किया गया 26 जनवरी 1950 को और उसके बाद फिर 26 जनवरी को प्रत्येक वर्ष गणतंत्र दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। समझ में आया आप सभी को? 15 अगस्त को स्वतंत्रता दिवस, पहला स्वतंत्रता दिवस जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था, 26 जनवरी 1930 को मनाया गया था। और पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव कब पारित किया गया था? तो लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में, जिसकी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू ने की थी। और यहाँ से दो प्रश्न और बनते हैं। पहला प्रश्न ये बनता है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक बार अध्यक्ष कौन बने थे? तो तीन तीन बार अध्यक्ष बने, बने थे। जवाहरलाल नेहरू भी तीन बार अध्यक्ष बने हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। और एक नाम यहाँ पर और है दादा भाई नौरोजी का, दादा भाई नौरोजी का। ये दोनों लोग जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक बार अध्यक्ष बनाए गए थे। और सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहा? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, लगातार छः वर्ष तक अध्यक्ष बने रह गए थे, 1940 से 1900 लेकर के 46 तक। और सबसे युवा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष कौन बने थे? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? श्रीमती, माफ़ी चाहूँगा, एनी बेसेंट जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन बनी थी? सरोजनी नायडू। तो बहुत सारे फैक्ट हमने बता दिए। आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार इसको फिर से सुन लीजिए, एक बार दो बार सुन लेंगे ना, केवल सुनने भर से आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। कहते हैं रिवीजन जितनी बार करेंगे उतना ही चीज़ें आपके मस्तिष्क में अस्थायी होती है। जो मस्तिष्क का जो न्यूरॉन सिस्टम होता है, जितना बार उस पर से कोई चीज़ गुजरती है, रिवीजन करते हैं, वो चीज़ें उतनी ज़्यादा अस्थायी होती जाती हैं। तो प्लीज़ आप वीडियो को दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार सुनिए, ताकि अब आप समझ लीजिए कि कहने के लिए अट्ठारह प्रश्न है, लेकिन इन अट्ठारह प्रश्नों के माध्यम से कम से कम सौ प्रश्न आपका यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो प्लीज़ आप सभी वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो को आप एक बार दो बार और देख लीजिएगा, और वीडियो को प्लीज़ सभी लाइक शेयर करके साथ में आप अगर आप में से किसी भी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लेना। जितना आप सपोर्ट करेंगे हमें उतना ही हम आपके आपके लिए आ, आगे जो है और भी अच्छा unique study material practice set लेकर के आते रहेंगे, प्रश्नों की संख्या भी बढ़ाएंगे। अगला क्वेश्चन देखिए, सेवा क्षेत्र का अन्य नाम क्या है? सेवा क्षेत्र का ऐसे तो प्रमुख रूप से कुल तीन क्षेत्र होते हैं, एक चौथा क्षेत्र और भी होता है जिसको कहा जाता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट क्षेत्र, जिसकी आवश्यकता हर क्षेत्र में होती है। कुल मुख्य तीन क्षेत्र होते हैं, एक चौथा क्षेत्र भी होता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जिसकी आवश्यकता हर क्षेत्र में होती है। जो प्राथमिक क्षेत्र होता है इसी को कृषि, खनन, यानी जहाँ से हमें कच्चे उत्पाद प्राप्त होते हैं उसको कहा जाता है प्राथमिक सेक्टर।
जहाँ पर हम किसी चीज़ को बनाते हैं, उत्पादन करते हैं, उसको कहा जाता है द्वितीयक। जितनी भी उत्पादन इकाइयाँ हैं, सेवा क्षेत्र तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत आता है। तृतीय क्षेत्र में क्या होता है, जहाँ पर कुछ ना तो बनता है, ना उत्पादन होता है, ना कोई वहाँ पर कच्चा संसाधन यूज किया जाता है, वहाँ पर सेवा सेवाएं दी जाती हैं। जैसे हॉस्पिटल, विद्यालय, स्कूल आपके हो गए, बैंक हो गया आपका, कॉल सेंटर हो गया, सॉफ्टवेयर से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं, एलआईसी, बीमा, ये सभी आपके सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। और आप सभी जानते हैं कि भारत में सबसे अधिक हिस्सेदारी भारत की जीडीपी में सेवा क्षेत्र का है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा सेवा क्षेत्र का अन्य नाम क्या है, तृतीयक क्षेत्र। अच्छा, बाकी के इन तीनों प्रश्न में कोई दिक्कत तो आपको हुआ नहीं आंसर के लिए। इसमें लाहौर राइट आंसर हो गया था, इसमें 1928 हो गया था और इसमें जो है मेगस्थनीज हो गया था। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए इसके बाद, भारत में पहली पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चलाई गई थी? तो भारत में योजना आयोग की स्थापना की जाती है 1950 में। योजना आयोग की स्थापना 1950 में, और सबसे पहली पंचवर्षीय योजना 1951 से लेकर के 1956 तक चलाई गई थी। दूसरी पंचवर्षीय योजना छप्पन से लेकर के इकसठ तक, तीसरी पंचवर्षीय योजना इकसठ से लेकर के छाछठ तक और उन्नीस सौ छाछठ से लेकर के छाछठ सड़सठ, सड़सठ अड़सठ और अड़सठ उनहत्तर, इसमें कोई भी पंचवर्षीय योजना नहीं चलाई गई थी। इसी को कहा जाता है योजना अवकाश। और इसी के दौरान भारत में कुछ प्रदेशों में, उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार, इन प्रदेशों में विशेष रूप से हरित क्रांति की शुरुआत की गई थी। इतने सारे फैक्ट आपको याद हो गए अच्छे से। चलिए ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए इसके बाद, किस प्रधानमंत्री ने योजना आयोग को समाप्त कर दिया? 2014 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनती है और प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी जी को नामित किया जाता है। उसके बाद शपथ ग्रहण के बाद प्रधान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने सबसे पहले नीति आयोग लाने की घोषणा की योजना आयोग के स्थान पर, और योजना आयोग को समाप्त करने की घोषणा कर दी 2014 में। और 1 जनवरी 2015 से योजना आयोग का स्थान नीति आयोग ने ले लिया। नीति आयोग का फुल फॉर्म क्या है? National institution for transforming India. 1 जनवरी 2015 से नीति आयोग आ गया योजना आयोग के स्थान पर। तो 2014 में योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया और इसके समाप्ति की घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, प्रतिरोध की एसआई इकाई बताइए। तो प्रतिरोध की एसआई इकाई होती है ओम। इसको ऐसे हम लोग दिखाते हैं। केल्विन जो है तापमान की एसआई इकाई होती है। फैराडे का आप लोग बताइए।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान है? अनुच्छेद उन्नीस सौ, अनुच्छेद 40, माफी चाहूँगा, अनुच्छेद 40, आर्टिकल 40 में, भारतीय संविधान के आर्टिकल 40 में ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान है। अनुच्छेद 36 से लेकर के 51 तक ये भाग 4 के अंतर्गत आता है और इसी को नीति निदेशक तत्व कहा जाता है, डीपीएसपी, नीति निदेशक तत्व कहा जाता है अनुच्छेद 36 से लेकर के 51 तक को। और इसी में जो अनुच्छेद 40 है इसके अंतर्गत ग्राम पंचायतों के गठन का प्रावधान है। अनुच्छेद 21 में जीवन जीने का अधिकार बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है, जीवन जीने का अधिकार हो गया। अनुच्छेद 40 में, अनुच्छेद 14 में कानून के समक्ष समानता, कानून के समक्ष समानता। अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का उन्मूलन, छुआछूत का उन्मूलन, अस्पृश्यता का उन्मूलन, अनुच्छेद 17 बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, आर्टिकल 17। इसी तरह से अनुच्छेद 19 होता है जहां पर प्रेस बोलने की आज़ादी, अभिव्यक्ति की आज़ादी, अनुच्छेद 19। तो जितने आर्टिकल हमने आपको यहाँ पर बताए सभी आर्टिकल को आपको अभी याद कर लेना है। अगला क्वेश्चन देखिए, इसके बाद पंचायती राज का संबंध किस अनुसूची से है या फिर किस अनुसूची, अनुसूची में पंचायती राज का उल्लेख है? तो कुल जो है 12 अनुसूचियां हैं वर्तमान में। शुरू शुरू में केवल 8 अनुसूचियां थी, 4 अनुसूचियां बाद में जोड़ी गईं। नौवां जोड़ा गया था भूमि अधिग्रहण का जो कानून था, उसके न्यायिक समीक्षा भी नहीं होती है अनुच्छेद 9 के अंतर्गत। अनुच्छेद 10 में जो है दल बदल विरोधी कानून, दल बदल विरोधी कानून, जो राजनीतिक पार्टियों के लोग विधायक बने उस पार्टी से और सरकार बनाने चले गए उस पार्टी में, तो इसको रोकने के लिए, इन सबको रोकने के लिए अनुच-, आ, अनुसूची 10 का प्रावधान किया गया, दल बदल विरोधी कानून। 12 में क्या है, अनुसूची 12 में नगर पालिका इससे संबंधित है और 11 में क्या है, पंचायती राज से संबंधित। तो आपको यहाँ पर याद रखना है अनुसूची 11। थोड़ा सा आप यहाँ पर और देख लीजिए, तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ बानवे में, हालांकि लागू हुआ था उन्नीस सौ तिरानवे में, लेकिन तिहत्तर संशोधन कब लाया गया था, कब पारित हुआ था, उन्नीस सौ बानवे में। और इसी के अंतर्गत पंचायती राज का की शुरुआत हुई। और चौहत्तरवां संविधान संशोधन किया गया था वो भी उन्नीस सौ बानवे में, जिसमें जो है नगर पालिका से संबंधित प्रावधान किया गया, संवैधानिक प्रावधान किया गया। क्वेश्चन नंबर 9 का A is the right answer. Question number 10 यहाँ पर देखिए, तीक्ष्ण का विलोम शब्द बताइए। तीक्ष्ण मतलब तीखा, तीव्र, तो इसका विलोम क्या हो जाएगा, कुंठित।
सी। निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है? पुल्लिंग को पहचानने के लिए आपको क्या करना है? सर्वनाम का प्रयोग करिए आप, मेरा मेरी, क्रिया का प्रयोग करिए, आई आया गई गया। इसके अलावा विशेषण का प्रयोग करिए, अच्छा अच्छी। ये जो ट्रिक हम आपको बता रहे हैं यहाँ पर, इससे अच्छी ट्रिक आपको नहीं मिलेगी। सर्वनाम मेरा मेरी, क्रिया आया आई गया गई, जा रहा है जा रही है, विशेषण अच्छा अच्छी, इनका प्रयोग करके वाक्य में देख लीजिएगा, आपको पहचानने में बहुत आसानी होगी, कुछ अपवाद को छोड़ करके, जैसे मेरा छवि या फिर मेरी छवि, मेरी छवि। अच्छा, यहाँ पर दो ऑप्शन सेम हो गए हैं ना, यहाँ पर कोई एक तीसरा ऑप्शन होना चाहिए था, एक मैं कट कर देता हूँ। पूर्ति की जाती है कि पूर्ति किया जाता है? पूर्ति की जाती है, आपूर्ति होती है। मेरी विवाह या फिर मेरा विवाह, तो क्या बोलेंगे? मेरा विवाह। तो विवाह में पुल्लिंग शब्द हो जाएगा, छवि और पूर्ति में स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा। समझ में आ गया आप सभी को? आगे पुल्लिंग स्त्रीलिंग में आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बाकी हम आगे प्रैक्टिस सेट करते रहेंगे। पीईटी और mukhya sevika दोनों ही परीक्षाओं के लिए हमने ये प्रैक्टिस सेट तैयार किया है और जैसे ही सिलेबस आ जाएगा ऑफिशियल सिलेबस mukhya sevika का, उसके बाद mukhya sevika का अलग प्रैक्टिस सेट कराएंगे। पीईटी का ये प्रैक्टिस सेट चलता रहेगा, लेकिन आप सभी का सपोर्ट चाहिए। निम्न में से कौन सी रचना प्रेमचंद की नहीं है? कर्मभूमि है, मानसरोवर भी है, शतरंज के खिलाड़ी भी है। ये तीनों रचनाएं मुंशी प्रेमचंद जी की हैं, लेकिन मैला आंचल इनकी रचना नहीं है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि यहाँ पे पूछा गया है नहीं। ये किनकी रचना है मैला आंचल? फणीश्वर नाथ रेणु, फणीश्वर नाथ रेणु। अगला क्वेश्चन देखिए, इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेरह, वनिता शब्द का पर्यायवाची शब्द बताइए। महिला। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान लाल पांडा के लिए प्रसिद्ध है? तो लाल जो पांडा है ये उत्तर और पूर्व भारत में पाए जाते हैं, जो पहाड़ी क्षेत्र है, हिमालयन पहाड़ी क्षेत्र है उत्तर पूर्वी भारत में, जैसे सिक्किम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, इन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। और सिक्किम में एक राष्ट्रीय उद्यान है जिसका नाम है खांगचेंदजोंगा राष्ट्रीय उद्यान। इसी राष्ट्रीय उद्यान में लाल पांडा जो प्राणी है वो पाया जाता है। पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान आंध्र प्रदेश में है, नवेगांव राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में है और दुधवा राष्ट्रीय उद्यान उत्तर प्रदेश का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है। ये तीनों भी आपको अभी याद रख लेने हैं अच्छे से। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखिए, इसके बाद आठ बजकर पैंतालीस मिनट बजे घड़ी की घंटे की सुई और मिनट की सुई के बीच बनने वाला कोण होगा। ये घंटा हो गया और ये मिनट हो गया। तो इसके लिए हम आपको यहाँ पर एक फार्मूला बताने वाले हैं, इसको आप अभी तुरंत याद कर लीजिए। क्या करेंगे, ग्यारह बटे दो करेंगे और इसमें जो है मिनट से गुणा करेंगे और इसमें से माइनस कर देंगे तीस गुणे घंटा को। तो ग्यारह बटे दो हो गया, मिनट कितना है यहाँ पर पैंतालीस है, तीस गुणे एच, तो घंटा कितना है तो तीस से गुणा कर देंगे घंटा से, घंटा कितना है यहाँ पर आठ हो गया। ये आपका हो जाएगा दो सौ सैंतालीस दशमलव पाँच और ये आठ तरीके चौबीस, दो सौ चालीस, ये कितना हो जाएगा सेवन पॉइंट फाइव। इसी को आप क्या लिख सकते हैं, सात सही एक बटे दो डिग्री, ये डिग्री में आएगा। तो आपको ये फार्मूला अभी इसी तरह से याद रख लेना है, ग्यारह बटे दो गुणे मिनट, जो भी मिनट दिया रहेगा उसको आप मल्टीप्लाई कर देंगे ग्यारह बटे दो से, माइनस तीस गुणे घंटा, तो जो भी घंटा दिया रहेगा उसे घंटे से यच की जगह उसको रख देंगे जो कि तीस से मल्टीप्लाई होगा। कभी भी आपको मिनट और घंटे की सुई के बीच में कोड पूछेगा, आपको यही फार्मूला यूज करना है। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा डी, साढ़े सात डिग्री। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, बारह मार्च 2008 को रविवार था, तेरह मार्च 2009 को कौन सा दिन होगा? लीप वर्ष या फिर अधिवर्ष में एक महीने एक दिन बढ़ जाता है, क्योंकि फरवरी लीप वर्ष या अधिवर्ष में उनतीस दिन का होता है, बाकी वर्ष में अट्ठाईस दिन का होता है। तो यहाँ पर ये तो लीप वर्ष है 2008, लेकिन आपको मार्च से देखना है, मतलब फरवरी बीत चुका है, यानी लीप वर्ष अधिवर्ष का कोई मैटर नहीं है 2008 में, और 2009 तो आपका लीप वर्ष है ही नहीं, हर चौथे वर्ष लीप वर्ष आता है। 2012 लीप वर्ष होगा, इसके बाद फिर 2016 होगा लीप वर्ष। तो अगर यही 12 फरवरी होता तो फिर आपको लीप वर्ष यानी एक दिन आपका जो फरवरी वाला अतिरिक्त होगा उसको भी आपको काउंट करना होता। क्योंकि लीप वर्ष का कोई मैटर है नहीं, हम लोग 12 मार्च से स्टार्ट कर रहे हैं, फिर जब फरवरी आएगा दूसरा वाला, मार्च 2009 से पहले फरवरी 2009 आएगा तो उसमें फरवरी 28 दिन का ही होगा, तो वहाँ पे कोई दिक्कत है नहीं लीप वर्ष का, क्योंकि 2009 लीप वर्ष नहीं है। तो याद रखिएगा, जब भी लीप वर्ष अगर न हो तो एक वर्ष से दूसरे वर्ष में जाने पर सेम डेट पर एक दिन बढ़ जाता है। मतलब 12 मार्च 2008 को रविवार था, इसका मतलब हो गया कि 12 मार्च 2009 को कौन सा दिन होगा, एक दिन बढ़ जाएगा, मतलब सोमवार हो जाएगा। और यहाँ पर क्या है, 13 मार्च, एक दिन आपको और आगे चले जाना है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, मंगलवार। किसी भी वर्ष का जो पहला दिन होता है वही अंतिम दिन होता है, लेकिन लीप वर्ष में फरवरी का महीना 28 के बजाय 29 दिन होने की वजह से किसी भी वर्ष का, किसी भी लीप वर्ष का जो पहला दिन होगा उसका अंतिम दिन उसी वर्ष का अंतिम दिन यानी 31 दिसंबर एक दिन आगे बढ़ जाएगा। सामान्य वर्ष में जो उसका पहला दिन होगा, 1 जनवरी को जो दिन होगा वही दिन 31 दिसंबर को होगा।
ठीक है, तो यहाँ पर हम लोगों ने ये प्रश्न कर लिया लीप वर्ष के माध्यम से। लीप वर्ष को आपको थोड़ा सा याद रखना है, समझना है। और शताब्दी में लीप वर्ष कैसे निकालते हैं तो 400 से डिवाइड करते हैं, और स-, और ऐसे सिंपल वर्ष है तो 4 से डिवाइड करेंगे। जैसे हमने यहाँ पर 2008 को 4 से डिवाइड किया, कोई शेषफल नहीं बचा, मतलब लीप वर्ष है। 17 देखिए, इसके बाद 10 संख्याओं का औसत 29 है। यदि प्रत्येक संख्या में 3 की कमी की जाती है तो नया औसत क्या होगा? इसी में से आप 3 माइनस कर दीजिए, 26 हो जाएगा राइट आंसर। आप पूरा क्वेश्चन करने मत लग जाना। अगर यही होता है कि प्रत्येक संख्या में 3 की वृद्धि होती है तो आप सीधे सीधे क्या करते, 29 में आप 3 की वृद्धि कर देते, तब आपका आंसर हो जाता 32। ठीक है, ये प्रश्न आपको समझ में आ गया। एक क्वेश्चन और देख लीजिए इस पीडीएफ का, इसके बाद हम लोग ये पूरा ऑप्शन नहीं आ पा रहा है क्या। इसके बाद एक जो पीडीएफ है उस पीडीएफ को एक बार देख लेंगे। एक जो हमने आपको दिखाया एक योजना है पीईटी के लिए भी थोड़ा सा आप संक्षिप्त में देख लीजिएगा। और मुख्य सेविका की जितने भी बहनें हैं विशेष रूप से आप उस पूरे योजना को समझ लीजिए अच्छे से, अभी आपको बताने वाले हैं। पूरा देखिएगा वीडियो, स्किप मत करिएगा आप। स्किप करने का मतलब है कि एक तो हमारी मेहनत फिर बेकार जाएगी और आपके पास आधी अधूरी जानकारी पहुंचेगी। इसीलिए आप सभी से बार बार रिक्वेस्ट है, हम भी चाहते हैं कि आप सभी के लिए जो है बिल्कुल निःशुल्क क्लासेज मिले और अच्छी तैयारी हो, बिल्कुल सीरियस गंभीर गंभीर रूप से तैयारी करें ताकि आपका सिलेक्शन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि हमने प्रैक्टिस करा दिया कुछ थोड़ा बहुत आपका सिलेबस कवर नहीं हुआ, उसका क्या मतलब है। तो पूरा सिलेबस भी आपका कवर करेंगे और अच्छी तैयारी भी आप सभी की कराएंगे। लेकिन आप सभी को भी हमें सपोर्ट करना होगा, वीडियो को लाइक सभी को करना होगा, ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक वो प्रैक्टिस सेट पहुँचे। और जो भी हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट कराएंगे उसमें यूनिक प्रश्न रहेंगे, मतलब आपके एग्जाम में आने की संभावना उनके बहुत ज़्यादा रहेगी। ये क्वेश्चन देख लीजिए, किसी पंक्ति में एक स्थान बाएं से दसवां है, यहाँ पर ए है और इसका जो स्थान ये पूरी पंक्ति हो गई ऐसे, इसका जो स्थान है इधर से अगर जाएंगे तो ये दसवां होगा और इधर से आएंगे तो इकतीसवां होगा। पूछ रहा है कि पंक्ति में कुल व्यक्तियों की संख्या बताइए। अब ध्यान से देखिए, ऐसे तो अगर आप समझना चाहेंगे तो इधर से दसवां है और इधर से इकतीसवां है। दसवां है मतलब इसके पहले नौ व्यक्ति हैं, इकतीसवां है मतलब इसके बाद तीस व्यक्ति हैं, तो तीस प्लस नौ उनतालीस और एक इसको लेकर के चालीस, ऐसे कर सकते हैं। या तो फिर आपके लिए हम ट्रिक बता रहे हैं, यहाँ पर क्या करना है आपको, इकतीस प्लस दस माइनस वन बराबर फोर्टी, आपको इसी प्रकार से करना है। तो यहाँ पर राइट आंसर कितना हो जाएगा, चालीस। बाएं से जितना स्थान है दाएं से जितना स्थान है दोनों को ऐड कर लीजिए, पूरे में से एक माइनस कर दीजिए। क्योंकि ये जो व्यक्ति है ये दोनों में दो बार काउंट हो गया ना, बाएं से भी आपने काउंट कर लिया और दाएं से आते समय भी आपने उसको काउंट कर लिया, तभी तो इकतीसवां हुआ ना। बाएं से दसवां और दाएं से इकतीसवां दो बार काउंट हो रहा था, इसी वजह से हमने यहाँ पर एक माइनस किया। तो ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, बहुत आसान ट्रिक है, आप सभी को समझ में आ गया होगा।
चलिए इसको देख लेते हैं जितने भी पीईटी के कैंडिडेट हैं, एक बार संक्षेप में आप देख लीजिए, बाकी आप वीडियो स्किप कर सकते हैं, लेकिन जो मुख्य सेविका वाले जितने भी बहनें हैं आपको पूरा देखना ध्यान से इसको। भाग्य लक्ष्मी योजना 28 अप्रैल 2017 को प्रारंभ किया गया था और इस योजना में क्या था कि जितने भी गरीबी रेखा से नीचे के परिवार हैं उस परिवार में किसी बेटी के जन्म लेने पर जन्म के समय पचास हज़ार रुपये का विकास बांड मिलता है। इसके बाद बच्ची जब पढ़ने लगती है सरकारी विद्यालय में ही उसका एडमिशन होना चाहिए, ये भी बाध्यता होती है। तो क्लास सिक्स में पहुंचने पर तीन हज़ार रुपये उसे मिलते हैं, क्लास एट में पहुंचने पर पाँच हज़ार मिलते हैं, क्लास दस में पहुंचने पर सात हज़ार मिलते हैं, क्लास बारह में पहुंचने पर उसको आठ हज़ार रुपये मिलते हैं। और ये जो योजना है केवल दो बेटियों की, एक परिवार में, परिवार की बात की जा रही है, एक परिवार में दो बेटियों के जन्म के लिए ये योजना जो है लागू है। और बेटी की वर्ष जैसे ही इक्कीस वर्ष की पूरी हो जाती है उसके बाद उनके माता पिता को दो लाख रुपए की राशि दी जाती है। इससे फ़ायदा क्या होगा, बच्चियां पढ़ेंगी तो भ्रूण हत्या में कमी आएगी, वो आगे चल करके स्वावलंबी बन सकती हैं, माता पिता पर किसी भी तरह का कोई बोझ नहीं होगा, भ्रूण हत्या में कमी आएगी, भेदभाव समाप्त होगा, बेटियां शिक्षित होंगी, इसी तरह से उनकी स्थिति में सुधार होगा, लिंगानुपात में सुधार होगा, यानी कितने लड़कों पर कितनी लड़कियां हैं, लिंगानुपात उसमें सुधार होगा। और इसके जो आवेदन करने होते हैं महिला कल्याण dot U P dot N I C dot in, और ये जो है महिला और बाल विकास विभाग, उत्तर प्रदेश के महिला और बाल विकास विभाग के अंतर्गत आता है। इस योजना के जो क्रियान्वयन की जिम्मेदारी होती है। और इस योजना के लिए जो माता पिता जो परिवार है वो उत्तर प्रदेश के मूल निवासी होना चाहिए, उत्तर प्रदेश का मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। जो बेटी होगी उसका जन्म प्रमाण पत्र चाहिए। परिवार की आय दो लाख प्रतिवर्ष से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। कोई सरकारी नौकरी वाला उस परिवार में नहीं होना चाहिए। बेटी का जन्म 31 मार्च 2006 के बाद हुआ हो। जन्म नामांकन एक वर्ष के भीतर करा लेना है। बेटी का जो एडमिशन है सरकारी विद्यालय में ही होना चाहिए। 18 वर्ष के बाद ही बेटी की शादी होगी, तभी जो है उस माता पिता, इनके माता पिता को एक दो लाख रुपए की राशि मिलेगी इक्कीस वर्ष पूर्ण होने पर। बेटी का जीवन बीमा भी होना चाहिए। बाल श्रम आदि उस बेटी से न कराया जाए। और जब बेटी जन्म लेगी तो बेटी की माँ को भी इक्यावन सौ रुपये की एक धनराशि दी जाती है ताकि माँ का भी उसमें ख्याल रखा जा सके और उसी के साथ बेटी का भी ध्यान रखा जा सकेगा। और जितनी भी धनराशि ट्रांसफ़र होंगी सब क्या है, डायरेक्ट जो बैंक ट्रांसफ़र है डीबीटी के माध्यम से की जाएंगी, जो अकाउंट होगा। ठीक है, तो ये संक्षेप में पूरी योजना हो गई। और मुख्य सेविका की जितनी भी बहनें हैं इसको आप अच्छे से याद रख लीजिएगा। भाग्य लक्ष्मी योजना, इसकी शुरुआत कब हुई थी, किन के लिए यह योजना है और कितने बेटियों के लिए है, कि कब शुरुआत की गई थी इस योजना की, और इस योजना में बेटी की आयु 21 वर्ष पूर्ण होने पर कितनी राशि मिलेगी, किस क्लास में जाने पर कितनी राशि मिलेगी, कितने बेटियों के लिए लागू है, परिवार की आय कितना से अधिक नहीं होना चाहिए। ठीक है, आदि चीज़ें आपको याद रखना है। प्रश्न कहीं से भी बन सकता है आपके आने वाली परीक्षा में। तो इसी तरह से अभी हम आगे सेशन कराते रहेंगे और मुख्य सेविका का ऑफिशियल सिलेबस आते ही आपके लिए प्रैक्टिस सेट अलग से शुरू कर देंगे।
तो उम्मीद करते हैं कि ये पूरा सेशन आपको बहुत पसंद आया होगा। तो आप लोग जल्दी से वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। लाइक करने के बाद आप शेयर कर दीजिएगा अपने सभी जो भी आपके फ्रेंड हों, ताकि सभी तक ये महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट जाता रहे। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो वीडियो को पूरा सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।